स्वागत है सभी लोगों का आज के लेक्चर में। क्या मेरी आवाज़ आ रही है? क्या मैं दिखाई दे रहा हूँ? आज हमारा एल्डिहाइड एंड कीटोन का पीवाईक्यू का डिस्कशन है। JEE main as well as JEE advance के सवालों को आज हम तोड़ेंगे और फोड़ेंगे, ठीक है? तो कैसे हैं सभी लोग? करें स्टार्ट फिर? तैयार हैं आप लोग? कॉपी पेन लेके बैठे हैं एकदम झमाझम तरीके से। सारे सवाल करेंगे अपन। क्लियर है एकदम? करें स्टार्ट? चलिए बढ़िया, रिवाइज करके भी आए हैं, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, ठीक है? तो चलिए भाई शुरू करते हैं यहाँ से संडे का टेस्ट, उसके लिए best of luck. Aldehyde ketone का पीवाई की डिस्कशन। पहला सवाल आपके सामने आ रहा है आपकी स्क्रीन पर ये, ठीक है? 2019 जेईई मेन 12 अप्रैल फ़र्स्ट अटेम्प्ट, ठीक है? यहाँ पर ये जो लिखा है ना, एक्चुअल में ये थोड़ा सा फॉर्मेटिंग सही नहीं है, ये टर्सरी ब्यूटॉक्साइड है। ये क्या है? टर्सरी ब्यूटॉक्साइड, तो इसको ऐसे लिख लो, टी बी यू ओके, है ना? अब आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए, आपको सवाल के लिए समय दिया जाएगा और समय दिया जाएगा तो फिर आपको करना भी है, ठीक है? चलो भाई, एक मिनट का समय सवाल के लेवल के हिसाब से, एक मिनट में सवाल हो जाना चाहिए, ठीक है? अच्छा, आपका संडे टेस्ट हो गया ना? हो चुका, हो चुका, कोई बात नहीं, ये वाला अपन हटा देते हैं, ठीक है? ठीक है, क्लियर है? कहां गए? हाँ, चलिए रीस्टार्ट, जल्दी से फटाफट से तुरंत। क्या लग रहा है, क्या लग रहा है? आगरा, बदलापुर, चेन्नई, ढोलकपुर में से क्या लग रहा है बताएँ। बोले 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 बोले। आगरा, बदलापुर, चेन्नई, ढोलकपुर, बताएँ जल्दी से। एक मिनट का समय, एक मिनट से ज्यादा का समय नहीं लगना चाहिए इस टाइप के सवालों में। ले जावे अखियां ते रूबरू। क्या बात है आदित्य जी, ये बेटे आंसर आ गया। क्या लगता है? समय समाप्ति की घोषणा। ये देखो, सबसे पहले क्या करने का है तुम्हें, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा, ये बीटा और ये बीटा, और टीबीयू ओके ये क्या करता है, ये लेस हिंडर्ड से निकालता है। अब ये भी टू डिग्री है, ये भी टू डिग्री है, तो मतलब इन दोनों में से कहीं से भी निकाल सकता है। लेकिन जो तुम्हारा यहाँ से जब एच निकलेगा, यहाँ से बी आर जाएगा, तो यहाँ डबल आएगा, और जब ये डबल आएगा तो ये बहुत अच्छा डबल दिखेगा। देखो यहाँ पर रेजोनेंस आ गया, देखो, तो तुम्हें ध्यान रखना है यहाँ से बनाना है ताकि अल्टरनेट डबल बॉन्ड बन जाए। और जैसे ही अल्टरनेट डबल बॉन्ड बन गया, इसका मतलब आप इस डबल बॉन्ड को तोड़ दोगे किससे, ओ ओ गो, इसको तोड़ दोगे ओ ओ गो, तो कैसा दिखेगा? रिडक्टिव ओजोनोलिसिस है ME2S में, तो आपको ऐसा नजर आने वाला है, प्लस यहां पर ऐसा दिखेगा, देखो चेक कर लो जरा, देखो ऐसा दिखेगा। तो C H O, C H two, C H two, C H O plus C H O, C H O, ये बेटे आंसर आगरा आगरा आगरा, सही है। चेक कर लो जरा एक बार, यही आया आंसर। क्या बात है, बहुत बढ़िया। चलें आगे, चलें आगे, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। फटाफट से नोट करो 20 सेकंड के अंदर। Matched, very good Krishna, Anami, Priyanshu, Parth, Ananya, बहुत बढ़िया मयंक। अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, ये मात्र एक मिनट का समय है, एक मिनट से ज्यादा समय लगना नहीं चाहिए अगर आपने पढ़ रखा है तो। चलो फटाफट से, एक मिनट, एक मिनट का समय है, बताएं जल्दी। बोलें। आगरा, बदलापुर, चेन्नई, ढोलकपुर, जल्दी बताएं। 10 सेकंड 12 सेकंड बचे हैं यार, इतने में तो एग्जाम में ये हो जाना चाहिए। ये चलें। कार्बोनाइल की रिएक्शन एमयूएच के साथ एचसीएल के साथ एसीटल बन रहा है, रेट ऑफ रिएक्शन हाईएस्ट कब होगी बताओ। इधर आओ, देखो कार्बोनाइल की रिएक्शन एमयूएच के साथ एसीटल बनाना है, तो मुझे एक बात बताओ, आपको कार्बोनाइल कैसा लेना पड़ेगा? एसीटोन, प्रोपेनल, एसीटोन, प्रोपेनल। आपको यह पता है कि न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में aldehyde is more reactive than ketone, क्या यह बात आप जानते हो? तो एसीटोन तो हटा देंगे, अब बचा बी और डी। यहां क्या कह रहा है? मीथेनॉल इन स्टोइकियोमेट्रिक अमाउंट, इसका मतलब जितना प्रोपेनल उतना मीथेनॉल। और ये कह रहे हैं प्रोपेनल की reaction methanol in excess, excess लेना पड़ेगा। क्यों? एसीटल में आपको 2 मोल की जरूरत पड़ती है। याद करो वो दिन जब मैंने आपको बताया था कि अगर इसके 2 मोल डले हों तो बेटे यहां से ऐसा कर देना, पानी निकाल देना। क्या कर देना? पानी निकाल देना। और जब तुम पानी निकालते हो तो तुम्हें ऐसा दिखता है। इसका मतलब आपको मीथेनॉल एक्सेस में लेना पड़ेगा, तभी तो तुम्हारा एसीटल बनेगा। अरे भैया रेट ऑफ रिएक्शन तभी तो आगे जाएगी, एक्सेस में डालो ना।
एक्सेस में डालो तभी तो आगे जाएगी, खत्म कहानी। आंसर क्या लगा देंगे? ढोलकपुर। अगर आपने स्टोइकियोमेट्रिक अमाउंट में डाला तो हेमी एसिटल बनेगा, एसिटल नहीं बनेगा। इसलिए एसिटल बनाना है, डी आंसर लगाएँगे, एक्सेस में ले लो। कितने लोगों का सही था? पक्का? क्या बात है, वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया। चलें आगे, चलें आगे। अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये, चलिए बताइए। यहाँ पर डी, डी की जगह डेल्टा आएगा एक्चुअल में, है ना। NaOH के साथ हीट करानी है, फटाफट से करते हैं, एक मिनट का समय है, इससे ज्यादा का समय मैं नहीं दे सकता आपको भाई, इतने तो तुम प्रो हो चुके हो। चलो जल्दी फटाफट से एक मिनट के अंदर क्या लग रहा है आंसर, जल्दी बताएँ, जल्दी बताएँ, फटाफट से बताएँ, तीस सेकंड है मात्र। बोले क्या लग रहा है? आगरा, बदलापुर, चेन्नई, ढोलकपुर। समाप्त। देखो तुम्हें इतना तो पता है कि ये एल्डोल कंडेंसेशन है, इंट्रामोलिकुलर, है ना। अब मुझे एक बात बताओ, अगर एल्डोल कंडेंसेशन है तो उसमें अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड बनता है, तो अगर तुम ये कार्बोनाइल पकड़ लोगे, ये अल्फा ये बीटा, तो यहाँ तो इन्होंने बीटा के आगे चले गए, डबल यहाँ आना चाहिए था, तो ये तो साफ साफ गलत है। इसके रेस्पेक्ट में देखोगे ये अल्फा ये बीटा, ये भी साफ साफ गलत है, अल्फा बीटा पे अनसैचुरेशन आना चाहिए था। इसके रेस्पेक्ट में देखोगे ये अल्फा ये बीटा, ये हो सकता है। इसके रेस्पेक्ट में देखोगे ये अल्फा ये बीटा, ये गलत हो गया, तो आंसर चेन्नई आ गया। देखो बिना सवाल सॉल्व किए कर लिया तुमने, कैसा लगा? क्यों भाई कैसा लगा? अब बना लेते हैं, ये तो तुमने ऐसे ही कर लिया फैमिली वाइज, आओ बना लेते हैं। तुम्हें यह पता है क्या कि एल्डिहाइड ज्यादा रिएक्टिव होता है कीटोन से, तो एल्डिहाइड का तुम्हारा सी डबल बॉन्ड ओ बनेगा, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ H C double bond O, ठीक है। फिर एक कार्बन है, इस पर क्या लगा है? मिथाइल लगा है, ठीक है। फिर सी एच टू है, फिर सी एच टू है, फिर सी एच टू को मैं ऐसे लिख लूँ, क्यों? पाँच की रिंग बनेगी आपकी, और फिर C double bond O C H three. देखो जरा, अगर मैं, अगर मैं ये ले लेता ये, तो एक दो तीन चार पाँच छह सात की रिंग बनती, मैं ये लूँगा तो एक दो तीन चार पाँच की रिंग बनेगी, ठीक है। इसलिए हम ऐसा लिखकर पानी निकालेंगे।
निकाल दो पानी, कैसा दिखेगा, कैसा दिखेगा? H C C H yummy C H two C H two C double और C double bond C H three. अब इसको आप ध्यान से देखोगे तो यही तो तुम्हारा चेन्नई है, देखो जरा गौर से देख लो, यही तो तुम्हारा चेन्नई है। तो आप सॉल्व किए बिना भी कर सकते हो। कैसे? अगर तुम्हें कंपाउंड का यह पता है कि इसका नाम कैसे रखा गया, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड, ठीक है, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड, क्लियर है एकदम? आ गया था आंसर, सही है आप लोगों का, आना चाहिए वैसे यार, यार अब तो आंसर आ जाने चाहिए तुम्हारे। आदित्य जी वेरी नाइस। चलो फटाफट से नोट करो तीस सेकंड के अंदर जिसको लिखना है। कितना आसान है भाई, क्लियर? चलें आगे अनुष, चलें आगे, चलो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगला सवाल दौड़ता हुआ आ रहा आपके सामने, एक मिनट का समय दे रहा हूँ, एक मिनट का समय दे रहा हूँ, एक मिनट का, ठीक है। चलो भाई शुरू करो, एक मिनट का समय है। वेरी गुड, अभी तक जिसके सारे सही है बेटा एकदम सही जा रहे हो। जल्दी बताओ, फटाफट से बता दीजिए, फटाफट। ले जावे अखियां ने रूबरू। मिश्रा जी कह रहे हैं मैंने पहले यही सोचा था लेकिन खुद पे भरोसा ना था। <laughs> चलें आगे, चलो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। आई ए, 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 ये क्या हो गया, लॉग आउट। हम्म, हाँ क्या कह रहा था मैं, हाँ आइए जरा देखो, ये क्या करेगा, ये अल्कोहलिक केओएच है, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा। तो पहला स्टेप तुम्हें क्या दिखेगा देखना, पहला स्टेप तुम्हें दिखेगा इस प्रकार, ऐसा दिखेगा। अब तुम H plus देखो कॉन्सेंट्रेट H2SO4 क्या करेगा, H plus देगा। अब क्या करोगे, H plus जब आएगा यहाँ पर, कहाँ पर, यहाँ पर H plus जब आएगा तो अब बनेगा कार्बोकेटाइन। लेकिन बेटा यहाँ स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन से आंसर नहीं देते। कैसे, ध्यान से देखना जरा। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि तुम्हारा कार्बोकेटाइन बनने के बाद वो ईएसआर लगाएगा बेंजीन रिंग पर। तो ध्यान से देखना, मैं इस H plus को कार्बोकेटाइन में ऐसे कन्वर्ट कर रहा हूँ। ध्यान से देखना, H plus से कार्बोकेटाइन ऐसे बना रहा हूँ, ध्यान से देखना जरा। मेरा प्लस ऐसा दिखेगा, मुझे वन डिग्री प्लस बनाना पड़ेगा। ये बहुत अच्छा सवाल है। ऐसा क्यों? ताकि ये वन डिग्री प्लस जब इस पर अटैक करे तो छह की रिंग बने। बेटा ध्यान रखना, इंट्रामोलिकुलर अगर फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन हो रही है, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन है, इंट्रामोलिकुलर में आपको रिंग स्टेबिलिटी से चलना है। इंट्रामोलिकुलर में रिंग की स्टेबिलिटी से चलना है, कार्बोकेटाइन से नहीं, रिंग की स्टेबिलिटी से चलना है। और रिंग की स्टेबिलिटी से जब तुम चलोगे तो ये यहाँ पर अटैक करेगा तो कैसा दिखेगा, देखो ये ऐसा दिखने लगेगा, देखो डी जैसा, देख लो आप ध्यान से। यहाँ कार्बोकेटाइन बना, ये यहाँ पर अटैक कर देगा तो एक दो तीन चार पाँच छह की रिंग बन जाएगी कि नहीं। तो ध्यान रखना बेटा, रिंग स्टेबिलिटी चल रही है कहाँ पर, in intra FCR, in intra FCR, ठीक है। तो ढोलकपुर एकदम सही आंसर है। कितने लोगों ने यही सोचा था? वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। छह से ज्यादा, छह से छह की स्टेबिलिटी ज्यादा, पाँच की कम होती है। क्लियर एकदम? ये सब आप, आ, सॉल्यूशन तो पीडीएफ से देख लोगे, नोट कर लोगे ना। इसके लिए तो टाइम मत ना दूँ ना, क्वेश्चन करने के लिए टाइम दूँ, एक एक मिनट का बस, है ना। क्लियर? चलें आगे, फटाफट से बोल दो। क्लियर है ना ये? देख लो एक बार अच्छे से, पाँच दस सेकंड में। चलूं आगे? आ गया था आंसर? बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो अगला सवाल आ रहा है आपके सामने, आपकी स्क्रीन पर। ये एक मिनट का समय, आप बस सॉल्व करते जाओ, बाकी तो आप इसके सॉल्यूशन पीडीएफ में से देख के लिख लेना। चलो जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट, हाँ एकदम एग्जाम जैसी फील आनी चाहिए कि हाँ एकदम एग्जाम में सवाल आया है और हमने करा है, वैसा वाला। एक मिनट है, आराम से कर लोगे बेटी। बोलो बोलो बोलो।
क्या लग रहा है? हो गया? एक मिनट काफी है। आइए जरा पढ़ते हैं, आइए जरा पढ़ते हैं। An organic compound neither react with neutral FeCl3। और न्यूट्रल FeCl3 वाला टेस्ट कौन सा होता था? वायलेट कलर का कॉम्प्लेक्स देता था अगर फिनोलिक ग्रुप है तो। पहली बात तो नेगेटिव, नीदर मतलब आपका FeCl3 test नहीं दे रहा है, तो फिनोलिक ग्रुप है, हटा दो, ये तो आंसर हो ही नहीं सकता। क्यों? नेगेटिव कह रहा है ना, neutral FeCl3। Solution nor with Fehling solution, Fehling solution की बात कर रहे हैं, फेहलिंग, फेहलिंग सॉल्यूशन चेक करें जरा, ना तो ये FeCl3 देता ना ही ये फेहलिंग दे रहा है। अच्छा फेहलिंग कौन देता है? एलिफेटिक देते हैं, एरोमेटिक नहीं देते। फेहलिंग कौन देता है? एलिफेटिक देते हैं, एरोमेटिक नहीं देते एल्डिहाइड में, और कीटोन नहीं देता, ठीक है, कीटोन ये टेस्ट नहीं देता। चलिए भाई, it however react with Grignard reagent, Grignard reagent के साथ रिएक्शन भी करता है। देखो ए तो हटा दिया, ग्रिग्नार्ड के साथ ये कर सकता है, बिल्कुल सही बात है, ग्रिग्नार्ड के साथ ये कर सकता है, सही है, ये भी कर सकता है, ठीक, ये भी कर सकता है, ग्रिग्नार्ड से कर सकते हैं। And gives positive iodoform test, positive iodoform test कौन देगा? ये नहीं देगा, क्यों? इसमें मिथाइल कीटोन नहीं है ना, ऐसा 2 डिग्री है जो मिथाइल कीटोन में कन्वर्ट हो जाए, सही है ना। चलो भाई ए गलत, बी गलत, सी वाला चेक करो, सी भी गलत। देखो ये हेलोफॉर्म देगा क्या? नहीं देगा, पॉजिटिव हेलोफॉर्म कह रहे हैं ना। D is the right answer. जनता एकदम ऐसे पलट गई, जनता ऐसी थी ऐसी पलट गई जनता एकदम, है? अभी आंसर ए आ रहा था, फिर बी आने लगा, फिर सी आने लगा, फिर डी आने लगा। भाई ये वाला जो ग्रुप है ना, ये, ये हेलोफॉर्म टेस्ट दे देगा, ये इतना हिस्सा देखो, क्यों? ये वाला कार्बन कन्वर्ट हो जाएगा मिथाइल कीटोन में, ठीक है, क्लियर है। चलें आगे, चलें आगे। जनता एकदम पलटी, ऐसी पलटी मारी जनता ने, ऐसा तो कोई नहीं मारता होगा। <laughs> चलें आगे। अरे भाई FeCl3, ओ भैया FeCl3 test phenolic group देता है, ये फिनोलिक ग्रुप नहीं है, ये अल्कोहलिक ग्रुप है, ठीक है। ओ, ओ, ओ कमल, कौन कमल की कमज, कमज, ओ भैया मिथाइल कीटोन में ये कन्वर्ट हो जाएगा 2 डिग्री। अरे भाई ये two halogen mild oxidising agent होते हैं, पढ़ के नहीं आए हो का, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, जरा सावधानी से करें, और इसमें तुम्हें क्या बताना है, ए और बी बताने हैं। ऑप्शन तुम्हारे अगले पेज पर हैं, ठीक है, ऑप्शन तुम्हारे अगले पेज पर हैं। तो आप क्या करो, मुझे पहले इसका बना के बताओ एक मिनट में, फिर मैं ऑप्शन दिखाऊँगा। आप ट्राई करो, पहले बनाओ, करो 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 करो, एक मिनट में पहले बनाओ और फिर मैं आपको ऑप्शन दिखाऊं। ऑप्शन अगले पेज में इसके।
आना चाहिए आंसर सबका। इंट्रामोलिकुलर एल्डोल, पहले एल्डोल रिएक्शन फिर एल्डोल कंडेंसेशन होगी ऐसा। चलें आगे, बनाया पक्का? ओह आइए क्या करेंगे इसमें देखना, एल्डिहाइड और कीटोन में कौन रिएक्ट अच्छे से करता है ये, तो ये बनेगा सी डबल बॉन्ड, देखना ध्यान से, ये बनेगा सी डबल बॉन्ड, ये क्या है C H two C H two, C H two C H two, दो हो गए। फिर एक कार्बन है, इस पर दो मिथाइल लगे हैं, फिर एक कार्बन है, इस पर दो मिथाइल लगे हैं, फिर सी डबल बॉन्ड है और फिर सी एच थ्री है, जिसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, एल्डोल रिएक्शन पहले होगी फिर कंडेंसेशन होगी, ठीक है। तो ये बॉन्ड टूटेगा, ये माइनस ये प्लस, ये बॉन्ड टूटेगा, ये माइनस ये प्लस, ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। अब तुम यहाँ क्रॉस में जोड़ दोगे, क्रॉस में जोड़ दोगे तो ऐसा दिखेगा H C C H two C H two, फिर एक कार्बन, इस पर दो मिथाइल, फिर सी डबल बॉन्ड हो। देखो जरा ध्यान से, अब ये क्रॉस में जोड़ोगे तो इस कार्बन से क्या जुड़ जाएगा, सी एच टू, देखो, और यहाँ क्या आ जाएगा ओ एच, देख लो जरा ध्यान से, देखो ये H plus इस ओ माइनस से तो ओ एच आ जाएगा, और ये वाला कार्बन दिख रहा है, ये नेगेटिव बनते ही यहाँ जुड़ जाएगा, और ये वाला इससे जुड़ेगा, देखो ऐसा दिखेगा। अब इसको अच्छे से लिख लेते बॉन्ड लाइन के फॉर्म में, एक दो तीन चार पाँच छह की रिंग हो गई, छह की रिंग हो गई, छह की ये वाली है ना। अगर मैं सी डबल बॉन्ड वाला कार्बन इसको मानता हूँ तो इसके पास में एक सी एच टू है, उसके पास में एक कार्बन है जिस पर ओ एच आएगा, ठीक, फिर सी एच टू दो छोड़ दो, एक और एक दो छोड़ दो, फिर इस वाले कार्बन के एडजेसेंट वाले पर दो मिथाइल है। ये एल्डोल रिएक्शन हो गई। अब आप क्या करोगे, S three O plus heating करा दोगे तो वही एच प्लस के साथ हीटिंग करा रहे हो एक तरीके से, तो क्या होगा इसका, आप एच प्लस के साथ हीटिंग करा रहे हो या नॉर्मल भी हीटिंग कराते हो तो भी रिएक्शन हो जाती है। क्या होगा, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा, सॉरी इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, यहाँ पर अनसेचुरेशन आ जाएगा।
ये आंसर आएगा, ये तुम्हारा ए हो जाएगा और ये तुम्हारा बी हो जाएगा। चेक कर लें जरा एक बार ऑप्शन में, क्या यही आया था? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ए वाला ये, बी वाला ये, चेक करो, चेक करो, चेक करो। बदलापुर आंसर आ रहा है मेरा, चार की तो रिंग बनेगी नहीं, छह की बनेगी। और ये तो तुम बिना सॉल्व किए हुए ऑप्शन देख के भी कर सकते थे, क्या चार से ज्यादा छह की स्टेबल है, इतना तो तुमने देख ही लिया होगा। अब इसमें कॉन्जुगेशन नहीं आ रहा, इसमें कॉन्जुगेशन बी आंसर है, ठीक है, क्लियर है। अगर आपको मैं ऑप्शन पहले ही दिखा देता और पूछता बताओ क्या आंसर होगा, तो तुम्हें इतना तो पता है कि अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कंपाउंड बनते हैं, तो अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड यही बन रहे हैं, चार से ज्यादा छह की स्टेबल होगी, ठीक है, क्लियर एकदम। चलें आगे, वेरी गुड। अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये, one minute one question one nation. चलिए फटाफट से आंसर करिए, आना चाहिए आंसर इसका। तीस सेकंड है आपके पास और तीस हो चुके हैं, तीस बाकी है। क्या लग रहा है किस किस को रिड्यूस करता है ये, किस किस को, किस किस को रिड्यूस करता है सोचो। एलएच नाइट्रो को करता है, यस सर। कार्बोनाइल को करता है, यस सर। एसिड को करता है, यस सर। बताओ जरा, जो एलएच है ना वो नाइट्रो को भी रिड्यूस करता है, ध्यान रखना। एलएच क्या करता है, नाइट्रो अल्केन, लिख देता हूँ यहाँ पे, अगर कहीं ना लिखा हो तो लिख लो। नाइट्रो अल्केन को ये अमीन्स में कन्वर्ट कर देता है, जैसे R N S, R N O two, nitro alkane तो क्या बनेगा, आर एन एस टू, ठीक है। और बाकी तो आप जानते हो क्या क्या होता है। देखो एसिड से ये कन्वर्ट कर देगा C H two O H में इसको, अल्कीन को नहीं करेगा, कार्बोनाइल को सी एच ओ एच में कन्वर्ट कर देगा, नाइट्रो को एन एच टू में कर देगा। चेक कर लो जरा एक बार, क्या लग रहा है आंसर। आगरा देखो, बदलापुर देखो, ये तो एनओ टू रख रखा है, एनओ टू तो एन एच टू में कन्वर्ट होगा, यहाँ डबल बॉन्ड कर दिया, डबल बॉन्ड नहीं होगा, बदलापुर आंसर आएगा। नाइट्रो अल्केन से अमीन बना देता है एल एच, बदलापुर आंसर आएगा इसका, चेक कर लो सभी लोग। क्लियर एकदम आया था, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, very very nice and very very good. अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, वन मिनट का टाइम आपको दिया जा रहा है बेटे। चलिए बताइए जरा, एक मिनट है आपके पास।
एक मिनट है आपके पास, एक मिनट, तीस सेकंड। डबल बॉन्ड एल एच नहीं करता, याद रखना पड़ेगा। <coughs> Ten second, five second, four, three, two, one. वाह, देखो एस्टर को NaBH4 नहीं करता, अल्कीन को नहीं करता, कार्बोनाइल को करता है। बॉन्ड ब्रेक कर देंगे ये एच और एच से, चेक कर लो जरा, आंसर आ गया बदलापुर सीधा, ठीक है, Badlapur is the final answer, सबका ही आ गया होगा इसका तो। चलिए अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, the correct sequence of reagent for the following conversion will be. इससे तुम्हें ये बनाना है क्या सीक्वेंसिंग होनी चाहिए, बताइए। ए बी सी डी। एक मिनट का समय दिया जाता है आपको और समय शुरू होता है अब। चारों ऑप्शन देखिए और आंसर बताइए, क्या लग रहा है, क्या लेना चाहिए, सोचो, लगावा दिमाग लगावा, आवा के नहीं आवा, जल्दी फटाफट से दिमाग लगावा। लास्ट क्वेश्चन में MeOH सिर्फ और सिर्फ H plus provide करने के लिए आता है, NaBH4 H minus देता है और MeOH H plus देता है ताकि वो पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाए H H से, है ना। चलिए भाई आइए क्या करें, अगर मैं इसमें मान लो पहला ऑप्शन लेके चलता हूं, फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है, अगर ए ऑप्शन लेके चलता हूं तो टॉलेंस रिएजेंट ऑक्सीडाइज कर देता है किसको, सीएचओ को, किसमें, सीओएच में। तो ये ऑक्सीडाइज होकर अगर मैं पहला ऑप्शन लेता हूं तो सीओएच बनाएगा, ठीक। और अगर मैं मीथेनॉल ले लेता हूं तो मीथेनॉल H plus के साथ क्या करेगा, मीथेनॉल H plus के साथ यहां रिएक्शन करके हेमी एसिटल बना सकता है और यहां एस्टेरिफिकेशन बना सकता है। तो इन दोनों में से ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा, एस्टेरिफिकेशन। क्यों? क्योंकि उसमें वाटर रिमूवल होगा। तो अगर मैं यहां एस्टेरिफिकेशन करा देता हूं इसके बाद, तो यहां दिखेगा COOCH3, अगर मैंने एस्टेरिफिकेशन करा दिया और उसके बाद C S three M G B R कराओगे, ऑब्वियसली यहाँ पर एक्सेस में लेना पड़ेगा आपको, क्योंकि कन्वर्जन में दिख रहा है तुम्हें कि मिथाइल एक्सेस में लिए गए हैं, है ना। तो एक्सेस में जब तुम लोगे क्या सी एच थ्री, तो सी एच थ्री क्या करेगा, यहाँ भी अटैक करेगा और यहाँ भी अटैक करेगा, यहाँ बना देगा वो थ्री डिग्री अल्कोहल और यहाँ बना देगा वो टू डिग्री अल्कोहल। इसका मतलब ए वाला जो हमने सोचा था वो एकदम सही है, ए वाला जो सोचा था एकदम सही है। अब मैं इसको पूरा डिटेल में लिख के बताता हूँ कैसे कैसे हो रहा होगा, ध्यान से देखना। पहला step, step one, step one जो हो रहा होगा वो हो रहा होगा टॉलेंस रिएजेंट इसको ऑक्सीडाइज कर रहा होगा इसमें, टॉलेंस रिएजेंट इसको ऑक्सीडाइज कर रहा होगा इसमें। अब इसके बाद एस्टेरिफिकेशन हो रही होगी और एस्टेरिफिकेशन फास्ट होगी comparison to acetal hemi acetal formation, तो ये बना लेगा C O O C H three. और फिर इसके बाद तीन मोल ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यूज होंगे, तो क्या बना लेगा वो, ये बना लेगा। ये ओवरऑल रिएक्शन है, ठीक है, ये कहानी है, क्लियर है एकदम, एकदम ये कहानी है, क्लियर है। आगे बढ़े, बस हो गया, चलें आगे। तो पहले तुमने टॉलेंस रिएजेंट लिया, अरे यार माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है यार, सब पता है तुम्हें। अब इन दोनों में सी एच थ्री ओ एच कहां रिएक्ट करेगा, इसके साथ करेगा, इसके साथ तो करेगा नहीं, ठीक है। और उसके बाद तीन मोल गिरेगा। सारी रिएक्शन तुमने पढ़ रखी है ना, ऐसा नहीं कि कोई रिएक्शन नहीं पढ़ी है। अब तुमने रिवीजन नहीं किया उसके लिए तुम्हारी गलती है, हमारी नहीं है ना। हम सवाल करा रहे हैं तुम्हें, जिसने किया है उसके आंसर आ रहे हैं और वही चाहिए हमें, जो पढ़ते हैं उनके आंसर आ रहे हैं, यही चाहिए। अगला सवाल कराएँ, ठीक है, चलें अगला। हर्ष तिवारी कह रहे हैं क्लास में हल्के कराते हो। <laughs> तो बेटा वो भी तुमसे बनते नहीं है। <laughs> ये सारे रिएजेंट पढ़ा रखे हैं, ठीक है। हल्के और भारी नहीं होते सवाल, सवाल होते करने के लिए, जो तुम नहीं कर रहे हो। तुम ऐसे बैठे हो फोन लेके, तुम्हारे हाथ में कौन कॉपी पेन होता ना, आज तुम्हारे भी आंसर आ रहे होते। <laughs> ऊपर वाले ने अच्छा नहीं किया तुम्हारे साथ ये। चलो अगला सवाल, the major product of the following reaction sequence. आइए जरा, आइए आइए <laughs> आइए आइए, फटाफट से आंसर करिए, एक मिनट का समय है।
अब हर्ष जी ये सोच रहे हैं कि सर ये तो बड़े गंदे गंदे डायग्राम बना रखे हैं, तो जो है ये कठिन हो गया सवाल। एक तो क्या है समस्या हर्ष जी की ये नहीं है कि उनसे सवाल नहीं बनना, उनकी समस्या ये है कि वो डायग्राम देख के डर रहे हैं, डायग्राम देख के डर रहे हैं। वाह ओ क्या डायग्राम है सर, नहीं बनेगा हमसे। अरे ये सब रिएक्शन पढ़ रखी है तुमने यार, करो तो ट्राई तो करो। चलो दो मिनट का समय देंगे क्योंकि जेई एडवांस का सवाल है, आना चाहिए आंसर, लेकिन ठीक है आना चाहिए आंसर। दो मिनट का समय लो, तसल्ली से थोड़ा सोचो, तीस सेकंड क्या करना चाहिए, और बाकी डेढ़ मिनट में सवाल को एकदम तोड़ दो। ट्राई करोगे तो आएगा आंसर। सोच पा रहे हो नहीं सोच पा रहे? एक मिनट और सोचो, चलो अच्छा सवाल है। अब मैं आपको हिंट देता हूं, आप करना। एल्डोल कराओ सबसे पहले, दिख रहा होगा तुम्हें क्यों हो रही है एल्डोल। कराओ कराओ एल्डोल कराओ, पहले एल्डोल होगी फर्स्ट स्टेप, फिर सेकंड स्टेप कैनिजारो कराओ। पहले तुम एल्डोल करा लो, फिर कैनिजारो करा लो, पहले एल्डोल करा लो फिर कैनिजारो करा लो, और फिर एसिटल फॉर्मेशन। ये तीनों रिएक्शन मिक्स हैं इसमें, कोई बहुत भारी नहीं है रिएक्शन, तुम देख के डर रहे हो तो अलग लग रहा है तुम्हें। एल्डोल कैनिजारो एसिटल फॉर्मेशन खत्म, आना चाहिए आंसर।
कराओ कराओ, अब ये तो कराना पड़ेगा ना तुम्हें। एल्डोल कराओ पहले, फिर कैनिजारो कराओ, फिर तुम एसिटल फॉर्मेशन कराओ। बहुत आसान सवाल है, अभी हम करेंगे तो बोलोगे अच्छा ये, ये था इसमें, ये तो हमें पता था। कराओ कराओ, क्रॉस एल्डोल होगी सबसे पहले। <clears throat> करें स्टार्ट। चलिए देखिएगा जरा ध्यान से, है ना। चलो मैं इसको नेक्स्ट पेज पे सॉल्व करके दिखा रहा हूं कैसे करना है। पीएच, बेंजीन को पीएच लिख लो, क्यों डरना उसमें। C double bond O C H M E two, यही लिख सकता हूं मैं उस कंपाउंड को। देखो C H M E two है ना। अब इसकी मुझे क्या करानी है, एच सी एच ओ के साथ क्रॉस एल्डोल। क्यों, इसके पास अल्फा एच है और ये एक एल्डिहाइड भी दे रखा है, ठीक है। मुझे करानी है क्रॉस एल्डोल। क्या, क्रॉस एल्डोल कराओ जरा, कैसा दिखेगा, कैसे लिखोगे, इसको लिखोगे इसको, इसको लिखोगे ऐसे, और इसको लिखोगे एच बाहर करके। क्या तुम्हें ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, यहां प्लस यहां माइनस, और इसको तोड़ लो यहां माइनस यहां प्लस, ऐसा दिखेगा, ठीक। अब अल्फा के पास दो एच तो थे नहीं, तो पानी नहीं निकालेंगे, एक एच है तो सिर्फ एल्डोल रिएक्शन होगी, कंडेंसेशन तो हो ही नहीं पाएगा। क्यों, इसके पास दो एच नहीं है, ठीक है। तो अब आपको ऐसा दिखेगा, H C H O H C M E two C double bond O P H, ऐसा दिखेगा। क्या मैं इसको ढंग से लिखूंगा तो ऐसा दिखेगा, देखना, P H C double bond O और सी एम ई टू, और यहां क्या है C H two O H, सही है। अब H C H O excess में है, अब दूसरी बार second time H C H O फिर आएगा, लेकिन अब क्या होगी, कैनिजारो, क्रॉस कैनिजारो। और क्रॉस कैनिजारो क्या करता है, इसका कराएगा ऑक्सीडेशन। क्यों, अगर क्रॉस कैनिजारो में, ये पगले प्रियांशु कह रहा हीट है तो कंडेंसेशन होगी, अरे भाई पानी निकालना है, एच तो दो होने चाहिए, पानी में दो एच होते हैं कि एक एच होता है पगले, पानी में दो एच होते हैं ना, तो कहां से पानी में दो एच आएंगे? अरे यार दिमाग, दिमाग बंद कर रखा है एकदम। यहां कितने एच हैं अल्फा पे, इसका अल्फा ये है ना, एक ही एच है, दूसरा एच क्या ससुराल से लाओगे अपने कि ससुर जी एक एच दे दो हमें पानी निकालना है। अरे भाई एक ही एच है ना, दो एच होते तो पानी निकालते ना, कॉमन साइंस है भाई। क्या ना सर कंडेंसेशन क्यों नहीं करा, हीट दे रखा था।
बुद्धि का इस्तेमाल करना चाहिए। यहाँ दो एच थोड़ी है, पानी कैसे निकालोगे? इसका एच ले लोगे क्या या कोई सा भी एच उठा लोगे? अल्फा के दो एच लेते हैं ना। चलें आगे, ठीक है। क्रॉस कैनिजारो, समझ गए बेटा प्रियांशु? हाँ, क्रॉस कैनिजारो कराओगे तो इसका ऑक्सीडेशन और इसका रिडक्शन। अब इसमें किसका रिडक्शन होगा? इसका करा दो जरा रिडक्शन, कैसा दिखेगा? पीएच सीएचओएच, फिर सी सीएच टू ओएच और क्या है? एम ई टू है, ठीक है। यहां पर क्या सी के साथ एम ई टू, क्लियर है। अब तुम्हें क्या करना है इसके बाद? अब इसके बाद उन्होंने S C H O H plus फिर दे रखा था, कैटालिटिक अमाउंट दे रखा था, मतलब रिएक्शन तो करानी है आपको, है ना। तो पीएच, ध्यान से देखना, पीएच सीएच ओएच, ठीक है, और सी C H two O H, ठीक है, इसको मैं ऐसे लिख रहा हूं ओ एच, और क्या है? एम ई टू है। अब तुम जब इसकी रिएक्शन कराओगे किसके साथ? एच सी एच ओ के साथ, ध्यान से देखना जरा, मैं एच सी एच ओ को ऐसे लिख रहा हूं, H C H double bond O, याद करो, ये हो जाएगा एसिटल फॉर्मेशन। देखो ये हो जाएगा acetal formation, P H C H O C H two O C H two C M E two, acetal ही तो है। अरे यार अगर मैं तुमको ऐसे दे देता कि सर इसका आंसर निकालिए तब तुम कर लेते हो, तो वही तो किया है मैंने यार, पानी तो निकाला है, एसिटल फॉर्मेशन, पानी ही तो निकाला है, दो OH मिल गए, एक कार्बोनाइल मिल गया, एसिटल फॉर्मेशन करोगे ना इस तरीके से। चेक कर लो जरा क्या आंसर आएगा। ये आंसर है आपका, ऑप्शन में चेक करेंगे, ये आंसर है आपका O C H two, O C H two, फिर सी एम ई टू और एक सी एच लगाए। क्या दिख रहा है आपको आंसर? चेक करो जरा। या तो ये होता या ये होता। अब यहां ओ एच गलत आ गया, ए आएगा आंसर, आगरा। ठीक है, चलो फटाफट से पूरा का पूरा नोट कर लो, अच्छा सवाल था, नोट कर लो जरा एक मिनट में जल्दी से, नोट कर लो जरा एक मिनट में जल्दी से। इसलिए तो सवाल जेईई एडवांस का है कि वो ये चाहते हैं कि तुम बस देख के डरते रहो हमेशा, तुम्हें डरा के वो बाहर कर देते हैं, तुम डर जाते हो। अब इन तीनों में से ऐसी रिएक्शन कोई नहीं थी जो आपने ना पढ़ी हो या कोई भी बंदा ये पढ़ के ना जाता हो, ये सारी रिएक्शन एनसीईआरटी की ही है, क्रॉस एल्डोल, क्रॉस कैनिजारो और एसिटल फॉर्मेशन। लेकिन सवाल को ऐसे फ्रेम करते हैं वो लोग, देख के लोग डरें और आधे बाहर हो जाएं, उसी के लिए वो जाने जाते हैं। ठीक है, आप डर जाओ और बाहर जाओ।
डरना ही तो नहीं है भाई, डर गया वो घर गया। अब मुझे बताओ, ईमानदारी से बताना बेटा, किसका आ गया था आंसर? अपने दिल पर हाथ रखकर कसम खा के बताओ किसका आंसर आ गया था? बहुत बढ़िया कृष्णा, गजब, बहुत बढ़िया बेटा, जिस जिसका आया था बहुत बढ़िया, जिसका नहीं आया वो एक बार सोचो, एनालिसिस करो कि हमारा क्यों नहीं आया आंसर, कहाँ हमने गलती कर दी, जबकि पढ़ तो तुमने भी रखा था। चलो भाई अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, which compound would give 5 keto 2 methyl hexanal? बताओ, 5 कीटो 2 मिथाइल हेक्सेनल कौन सा देगा? ओजोनोलिसिस कराना है और तुम्हें इतना समझ में आ रहा है कि ये कार्बोनाइल कंपाउंड्स हैं, तो ओजोनोलिसिस में यहाँ नहीं भी मेंशन है तो अंडरस्टूड है कि रिडक्टिव होगा, तब भी अंडरस्टूड है कि रिडक्टिव होगा। तो या तो एक काम करो, इसको लिखकर O2 निकाल दो, या सबका बॉन्ड ब्रेक करके OO से अलग कर दो, जैसी आपकी इच्छा। मैं उल्टा करके दिखा देता हूँ। 5 कीटो 2 मिथाइल हेक्सेनल, हेक्सेनल क्या होता है देखो, 1 2 3 4 5 है, हेक्सेनल हो गया ये, 5 पर कीटो है ना, 1 2 3 4 5, 5 पर कीटो है। बस आप क्या करो, यहाँ से O2 निकाल दो, उल्टा चल लो ना, O2 निकाल दो तो इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है। तो 1 2 3 4 5 की रिंग बन जाएगी, 5 की रिंग बन जाएगी, 5 की रिंग बन जाएगी। और कैसा नजर आएगा आपको, एक कार्बन है मान लो ये, इस पर एक मिथाइल लगा है और इसी कार्बन पर डबल बॉन्ड आ गया। चेक करेंगे जरा एक बार, ऐसा दिखेगा। अच्छा 2 मिथाइल भी छोड़ दिया अपन ने, 2 मिथाइल यहां आएगा, 2 मिथाइल छोड़ दिया, उसको लिख लो, ये 1 था ना, ये 2 मिथाइल। तो इस वाले और इस वाले कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड आया, और जिन कार्बन पर डबल बॉन्ड है, ठीक है, मान लो इस कार्बन पर डबल बॉन्ड है तो इसके पास वाले पर मिथाइल है, ऐसा है। चेक कर लो जरा एक बार, अब बदलापुर आंसर आ रहा है। अब आप सीधे भी चेक कर लो, क्रॉस चेक कर लो, अगर मैं इसका करवाता ओ ओ गो तो क्या यही आता? सही है, ठीक है, ओ ओ गो, क्लियर, बदलापुर आंसर। चलें आगे, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, समझ गए आप कहानी पूरी। अगला सवाल 2014 जेईई एडवांस का है बेटे, 3 मिनट चाहिए तुमको इसमें, कम से कम 3 मिनट, 3 मिनट्स हैं आपके पास, 3 मिनट्स हैं आपके पास।
तीन मिनट करिए। एक बच्चा कह रहा ए क्यों नहीं होगा? बेटा पिछले वाले ए में ना आप ओजोनलिसिस करके देखो, उसका आएगा हेप्टेन टू सिक्स डायोन ऐसा आएगा, क्योंकि दो मिथाइल आसपास थे। चेक कर लो एक बार करके। हिंट दे दूँ इसकी अगर आप चाहो तो। पहले होगी S N, N A R, nucleophilic addition reaction, then S N N G P. अगर इस हिंट से आप समझ पा रहे हो तो आंसर आ जाएगा। पहले एन ए आर करोगे फिर एस एन एन जी पी होगी। पहले N A R then S N N G P. अगर आप इतने से समझ पा रहे हो तो आंसर आ जाएगा। अगर आप समझ पा रहे हो तो। वैसे इतना अगर आपको समझ आ गया तो मुझे लगता है कि बस दो मिनट काफी है फिर सवाल में हो जाना चाहिए इतने में। चलें आगे। देखो पहले सी एच थ्री माइनस आएगा, यहाँ अटैक करेगा, ये टूटेगा, ठीक। और जैसे ही इस पर नेगेटिव बना वो यहाँ अटैक करके ये निकाल देगा, इसका पूरा का पूरा इफेक्ट ऐसा होगा। एक्चुअल में पहले ऐसा होगा, सी एच थ्री माइनस आएगा, यहाँ अटैक करेगा, ओ माइनस बनेगा, फिर वो एक्वस एसिड एच प्लस देकर ऐसा बना देगा, फिर एच सी एल निकल जाएगा। ये कहानी है। तो इतना तो तुम समझ ही चुके हो कि सी एच थ्री माइनस ने अटैक किया तो तुम्हें ऐसा दिखेगा, ठीक है। मैं एक एक स्टेप करके समझा रहा हूं। सी एल ऐसा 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 ऐसा, ओ नेगेटिव, एक मिथाइल दो मिथाइल, सही है। और एक्वस एसिड इसको प्रोटोनेट कर देगा तो इसके बाद तुमको ऐसा दिखेगा। और अब लग जाएगी एनजीपी, ये लोन पेयर यहाँ अटैक कर देगा, ये निकाल देगा। छोड़ना नहीं यहाँ पे, एनजीपी करानी है। ढोलक पर आंसर आ जाएगा, साफ साफ दिख रहा है, अल्कीन थोड़ी बनेगी, ओपन चेन होगा नहीं। आया था आंसर?
अरे सवाल आसान आते हैं, कॉन्फिडेंस बना के पढ़ के जाना, सारी चीजें जो पढ़ाई गई हैं कर लोगे, ठीक है। अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, ये तो देख के ही बताओ, इसके लिए कोई टाइम नहीं देना, 30 सेकंड बस। The most suitable reagent for the conversion of, 30 second में हो जाना चाहिए। R C H two H, R C H O, बताओ जरा, PCC, PDC, Collins, Jones, mild oxidising agent, Dholakpur answer है। सीआरओ थ्री मत लगाना, सीआरओ थ्री अगर दिया है ना सिर्फ तो वो स्ट्रांग माना जाता है, या तो सीआरओ थ्री के साथ एसीटोन दे दो तो वो माइल्ड में आ जाएगा, सिर्फ सीआरओ थ्री दिया तो वो स्ट्रांग में आ जाता है, ठीक है। तो पीसीसी आ जाएगा, डी आंसर। अगला सवाल जेई एडवांस 2012 का है ये, लेकिन सवाल में कुछ खास बात नहीं है ऐसी, कर लो फटाफट से, 2 मिनट काफी है इसके लिए, 2 मिनट काफी है। पहले आप लोग दिमाग लगाओ, नहीं तो फिर हम हिंट देते हैं। वैसे तो कर लोगे मेरे ख्याल से, ये वाला सवाल आसान है। 2 मिनट काफी है। हिंट दे दूँ क्या? सुनो आप जरा मेरी बात। देखो साइनाइड जो है वो साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन तो कर देगा, इतना तो कंफर्म है, साइनोहाइड्रिन है ना, जी आ गया तुम्हारा साइनोहाइड्रिन। अब ये जो 95% एच टू एस ओ फोर होता है ना, इसका मतलब ये होता है कि आपका हाइड्रोलिसिस भी होना है यहां पर, ठीक है। 95% एच टू एस ओ फोर का मतलब कि इसमें हाइड्रोलिसिस भी होता है किसका, साइनाइड का। तो आप साइनाइड का कंप्लीट हाइड्रोलिसिस भी कराइए, और साथ ही साथ अगर एल्कोहल है तो एच टू एस ओ फोर उसका डिहाइड्रेशन भी कर देगा। इसमें दोनों चीजें होती हैं। देखो 95% का मतलब ऐसा नहीं है कुछ कि बस सिर्फ एच टू एस ओ फोर दे रखा है। 95% एच टू एस ओ फोर का मतलब है कि हाइड्रोलिसिस भी होगा इसमें।
चलो ध्यान से देखना जरा। अब यहाँ पर क्या होता है, साइनोहाइड्रिन क्या करेगा, मतलब ये साइनाइड क्या करेगा, जी वाला तुम्हारा ऐसा बना देगा, C H three C H two C O negative. देखो ये सी एन माइनस यहाँ अटैक करेगा, पाई वन टूटेगा तो यहाँ आ जाएगा सी एन, यहाँ आ जाएगा सी एच थ्री, ऐसा दिख रहा है। अब ये जो 95% परसेंट H two S O four है ये करेगा हाइड्रोलाइसिस, और साथ ही साथ इसको प्रोटोनेट करके एलिमिनेट भी कर देगा, डिहाइड्रेशन है ना। तो ये जो H two S O four दे रखा है ना, ये दो काम करेगा। इसका मतलब ही होता है कि विद सम वाटर, और उतना वाटर इनफ होता है साइनाइड को हाइड्रोलाइज करने के लिए 95% में जो बाकी बचा हुआ है। तो ये ऐसा कर देगा और इसके बाद इसका एलिमिनेशन हो जाएगा। इसका क्या आ जाएगा, डबल ऐसा और सीओएच। भाई अल्फा हाइड्रोक्सी तक तो तुम पहुँच गए होगे, उसके बाद H plus भी लाना पड़ेगा। अगर तुम्हारा यहाँ तक तुम पहुँच गए उसके बाद H two S O four रुकेगा नहीं। क्यों? ये पानी को क्या करता है, ये OH को क्या करता है, ये E1 reaction कर देता है। क्या? E1 elimination. तो ये E1 करेगा तो क्या आंसर आ जाएगा, आगरा। ठीक है, नोट कर लो ये रिएक्शन, नोट कर लो साथ साथ। ठीक है, तो hydrolysis then E1 reaction. चलें आगे। चलो बहुत बढ़िया बेटा, वेरी नाइस, अच्छा सवाल था ये। ये वाला सवाल देखा हुआ है क्या आपका कहीं पर? नहीं देखा तो एक मिनट के अंदर करना है बस, एक मिनट से ज्यादा का टाइम नहीं लगना चाहिए। देखा हुआ है तो अच्छी बात है, नहीं देखा तो एक मिनट का टाइम लगेगा बस। कराया था मैंने, हाँ बहुत बढ़िया, बस बस अब ठीक है, इतना तो समझ ही गए। तीन एल्डोल स्टेप आए थे इसमें, क्यों? जितने अल्फा एच उतने एल्डोल, उसके बाद लास्ट में कैनिजारो हो जानी है। ठीक है, जितने अल्फा उतने एल्डोल, उसके बाद तो लास्ट में कैनिजारो हो जानी है। ठीक है, क्या बात है, याद है तुम्हें? अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, और ये सवाल 2007 का जेई एडवांस का है, तो मैं आपको समय दूँगा दो मिनट का मात्र। ट्राई करें, दो मिनट, बस दो minute. Cyclohexene ozonolysis followed by reaction with zinc dust and water gives E compound E on further aqueous KOH yield F compound F is.
वैसे तो मेरे ख्याल से ना बिना कुछ किए ये सवाल का आंसर आ जाता है। <laughs> ऑर्गेनिक कहते हैं इसे। अगर आपको बेसिक रिएक्शन के फंडे पता है क्या बनता है, किसमें क्या होता है, तो भी आप आराम से इसका आंसर बिना पेन चलाए आंसर बता सकते हो। पता है, बिना पेन चलाए, पेन भी नहीं चलाना इसमें बेटे, पेन भी नहीं चलाना है तब भी आंसर आ जाएगा। मुझे तो चमकता हुआ दिख रहा है, आपको भी दिखना चाहिए। क्या लगता है शिशुपाल? बिना पेन चलाए आंसर आ जाएगा, बिना पेन चलाए। हाँ समझ गए बेटा, समझ गए। ये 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 बेटा ओमकार, ओमकारा। वाह क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया। अरे यार अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड दिख रहा है आपको, देखो मैं तो बिना सॉल्व किए आंसर लगा दूँगा। इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, यही तो होना है। क्यों? साइक्लोहेक्सीन जब खेल खेलेगा तो क्या करेगा? कौन सी ओजोनलिसिस है? Ozonolysis followed by reaction में जिंक, जिंक आ गया ना, काम खत्म हो गया। जेडन आ गया ना, काम खत्म हो गया। तो क्या करेगा ये? ओ ओ गो, क्या आ जाएगा? C H O, C H two कितने हैं? चार, और क्या आ जाएगा? सी एच ओ। बस अब कुछ बचा नहीं है इसमें। अब इंट्रा एल्डोल हो जाएगी, इंट्रा अल्डोल क्या हो जाएगी? इंट्रा अल्डोल, रेट्रो अल्डोल नहीं, इंट्रा एल्डोल, काय का रेट्रो एल्डोल? <laughs> इंट्रा एल्डोल हो जाएगी, और इंट्रा एल्डोल हो जाएगी तो आगरा आंसर बन जाएगा आपका। देखो ऐसा कैसे लिखोगे इसको? ऐसे लिख लो, एच सी डबल बॉन्ड ओ, कितने? चार सी एच टू है ना, तो एक दो तीन और चार सी एच टू और यहाँ सी एच ओ, पानी निकाल देंगे, खत्म। क्लियर है? क्लियर है? क्या बात है, बहुत बढ़िया। अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। मैं मात्र एक मिनट से ज्यादा का समय आपको नहीं दे सकता, ये सवाल जो है एक मिनट का ही है, करिए जल्दी फटाफट से। The smallest ketone and its next homologue are reacted with NH2H to form oxime. Two different oxime are formed, three different oxime form, two, two, answer Agra, Bilaspur, Chennai, Dholakpur. बताइए क्या लग रहा है?
आ चुका होगा। आया। चलें। एक बच्चे का बहुत अच्छा सवाल है पिछले वाले में, सर यहाँ हीट तो दिया ही नहीं है, तो क्या आंसर ना करें, छोड़ दें सवाल को ऐसे ही? बताओ, आप बताओ, नहीं करना आंसर, छोड़ दें सवाल ऐसे ही, क्या करें? अगर आपसे चार पॉसिबल ऑप्शन पूछे गए हैं क्या करें? करना पड़ेगा ना आंसर भाई, ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी सोचना पड़ता है कई बार आपको, ठीक है। चलो आओ इधर आओ। The smallest ketone and its next homologue are reacted with NH2OH। क्या करना है? स्मॉलेस्ट कीटोन बताओ क्या होता है? एसीटोन, और उसका नेक्स्ट होमोलोग क्या हो जाएगा? ब्यूटेनॉन। कई बार बेटा आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर करने पड़ेंगे, इसके लिए आप तैयार रहिए। हो सकता है कि आप बोलो कि सर जैसे अभी हो गया इस वाले पिछले वाले सवाल में कि सर हीटिंग नहीं दिया है, तो आप नहीं करोगे, छोड़ के आ जाओगे। तो वो उसमें ऐसा भी नहीं था कि कोई और ऑप्शन हो, उन चारों में से चूज करना था, तो बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन का चुनाव करते हैं उसमें, है ना। ये यूजुअली डाउट होता है, लोगों को लगता है कि अगर हम ये छोड़ देंगे तो ये सवाल बोनस में चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं भी होता है, वो बोनस भी नहीं देते। वो इतना मान के चलते हैं कि अंडरस्टूड होता है कई चीजें, कि अगर हमने इन चारों में से पूछा और रिएक्शन तुम्हें पता चली गई है कि एल्डोल है, और जब तुम वहाँ तक पहुँच चुके होगे, हीट नहीं करा रहे होगे तो बीटा हाइड्रोक्सी तक तो पहुँचे होगे ना, तो वो इतना मान के चलते हैं, ठीक है। तो आपको उसके लिए रेडी रहना पड़ेगा। बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन चूज करके आ जाओ अगर कभी आपको ऐसा लगता है तो। तो आप यहाँ क्या करोगे, पानी निकाल दोगे। अब आप मुझे बताएँ, क्या ये जीआई एग्जिबिट करेगा? नहीं करेगा तो एक आएगा, और ये तो करेगा जीआई एग्जिबिट, अगर जीआई एग्जिबिट करेगा तो दो आएगा। टोटल कितने हो जाएँगे, दो प्लस एक यानी कि तीन, तो थ्री डिफरेंट ऑक्साइम बनेंगे। क्यों? ये सिनेंटी और ये सिर्फ और सिर्फ एक ही कंपाउंड बनेगा, ठीक है, क्लियर है, ठीक। ये सिनेंटी में आएगा और ये एक ही बनेगा, तो दो ये एक ये तीन आएँगे टोटल। क्लियर? चलें आगे, वेरी नाइस।
अगला सवाल, ये तो सबका ही आंसर सही आएगा। The correct order of reactivity of phenyl magnesium bromide with of the following. फटाफट से 30 सेकंड है आपके पास, 30 सेकंड से एक बार सवाल पढ़ो, ऑप्शन देखो, क्वेश्चन देखो कि क्या क्या दे रखे हैं, ऑप्शन से भी चलना पड़ सकता है, जल्दी हो जाता है क्वेश्चन। आंसर कर दो, बता दो आंसर। स्टेरिक हिंड्रेंस का नाम सुना है कभी जीवन में? बस इतने में तो आंसर आ जाता है यार। <laughs> 2 1 3 एकदम सही है। एल्डिहाइड है, ये कीटोन है, ये कीटोन। यहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा है, यहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस कम है। कंपेयर करा रहा हूँ इन दोनों में, ऐसा नहीं कि आप इससे कंपेयर कराने लगो। एल्डिहाइड अलग कर दो, पहला तीसरा में स्टेरिक हिंड्रेंस से आंसर आ जाएगा। वेरी नाइस, सबका सही है। अगला सवाल, A mixture of benzaldehyde and formaldehyde on heating with aqueous NaOH solution gives, बताओ। बेंजल्डिहाइड दिया है और फॉर्मेल्डिहाइड दिया है। याद करो वो दिन जब मैंने आपको कैनिजारो रिएक्शन बताई थी क्रॉस वाली, और ये बोला था कि one of the reactant is formaldehyde then it will always oxidise. याद है कि नहीं? याद है वो दिन। P H C H two O H आएगा, N H C H O is oxidise to H C O N N N, ठीक है। तो क्या आएगा? सोडियम बेंजोएट आएगा कि नहीं? बेंजाइल अल्कोहल आएगा कि यस, सोडियम फॉर्मेट आएगा। अगर आंसर आ जाएगा एकदम, सोडियम बेंजोएट तो आएगा नहीं, बेंजाइल अल्कोहल मिथाइल अल्कोहल नहीं आएगा। अगर आ रहा है आंसर क्लियर है एकदम, बहुत आसान है। अगला सवाल, क्या आपने इसको कहीं देख रखा है? अप्रोप्रिएट रिएजेंट बताना है। देखो सी डबल बॉन्ड ओ को तुम्हें रिड्यूस कराना है और OH को छेड़ने का नहीं। अगर तुम क्लेमेंसन ले लेते हो तो OH Cl में कन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ पर आपकी रिएक्शन हो जाएगी SN1। तो इसको बचाना है, बेसिक मीडियम में कराओ ना, इसको बचाना है तो बेसिक मीडियम में कराओ ताकि सिर्फ ये हो ये ना हो। अगर तुमने ये ले लिया तो ये रिड्यूस हो जाएगा, मतलब सॉरी ये रिएक्ट कर लेगा, रिड्यूस नहीं, ये रिएक्ट कर लेगा किससे? HCl से। प्रोटोनेट हो जाएगा, पानी निकल जाएगा, प्लस आ जाएगा, फिर ये Cl लगा देगा, है ना। तो ये सब नहीं करना, इतना रायता नहीं फैलाना है, तो सिर्फ और सिर्फ बी ले लो। सी वाला क्यों नहीं लिया? सी वाला इसको अल्कोहल बनाता, अल्केन तो बनाता नहीं। डी वाला क्यों नहीं लिया? डी वाला इसको अल्कोहल बनाता, अल्केन तो बनाता। तुम्हें अल्केन चाहिए यहाँ पर, ठीक है, इसलिए बदलापुर आंसर है। अगला सवाल बताएँ, which of the following has most acidic hydrogen? Three hex, ये जीओसी का सवाल है। थ्री हेक्सेनॉन अगर मैंने ले लिया, एक दो तीन चार पाँच छह, एक दो तीन चार पाँच छह, थ्री हेक्सेनॉन ये हो गया। टू फाइव हेक्साडाइनॉन, डाइऑन है ना, टू फाइव, एक दो तीन चार पाँच छह, एक दो तीन चार पाँच छह, हेक्सा हो गया टू फाइव। टू पर डबल बॉन्ड हो, थ्री फोर फाइव पर डबल बॉन्ड हो, टू फोर हेक्सा डाइनॉन, एक दो तीन चार पाँच छह, टू पर लगा दिया, फोर पर लगा दिया, टू थ्री टू पर लगा दिया, थ्री पर लगा दिया, ठीक है। अब आप मुझे बताएँ कौन सा वाला सही है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को याद होगा जीओसी में बीटा डाई कीटोन वाला एच एसिडिक होता है। मैंने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में बताया था सोडियम कंस क्यों, ठीक है। तो ये क्या करेगा, H plus निकाल लेगा, तो यहाँ एनाइन बनेगा जो कि दोनों तरफ रेजोनेंस में स्टेबल है। बी आंसर आ जाएगा इसका। क्लियर है? चमका के नहीं? बाकी के ऑप्शन भी चेक कर लो एक बार। तो बी आंसर है इसका, ठीक है। चलें आगे, वेरी गुड। अगला सवाल, which of the following compound is oxidised to prepare methyl ethyl ketone? बताओ, मिथाइल इथाइल कीटोन मतलब कीटोन बना लो, सी डबल बॉन्ड हो, मिथाइल यहाँ लगा दिया, इथाइल यहाँ लगा दिया, कौन सा लेना है बताओ? टू प्रोपेनॉल कैसा होता है ऐसा, अगर तुम इसको ऑक्सीडाइज कराओगे तो एसीटोन बनेगा। वन ब्यूटेनॉल ऐसा होता है, अगर तुम इसको ऑक्सीडाइज कराओगे तो या तो ब्यूटेनल बनेगा या ब्यूटेनॉइक एसिड बनेगा। टू ब्यूटेनॉल लोगे ऐसा दिखेगा, और जब इसको तुम ऑक्सीडाइज कराओगे तो तुम्हारा मिथाइल इथाइल कीटोन, क्योंकि ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा ना फिर, चेन्नई आंसर सही है। टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल, इसका ऑक्सीडेशन होता ही नहीं है क्योंकि एच नहीं है। क्लियर एकदम? क्लियर एकदम? चलें आगे, जल्दी से बोल दो फटाफट से, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, very nice. Cannizzaro reaction is not given by trimethyl acetaldehyde. Acetaldehyde में ट्राईमिथाइल लगा दिया ऐसा, ये ए हो गया। बेंजल्डिहाइड क्या हो गया? पीएचसीएचओ हो गया। एसिडल्डिहाइड क्या हो गया? C H three C H O हो गया। और फॉर्मेल्डिहाइड क्या हो गया? एच सी एच ओ हो गया ऐसा। बताओ जरा, कैनिजारो रिएक्शन कौन नहीं देता है? ये देगा, ये देगा, ये देगा, ये नहीं देगा। एसिडल्डिहाइड ये तो आपका एल्डोल देगा, है ना, एल्डोल देगा ये आपका। क्लियर? अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, When acetaldehyde is treated with Fehling solution it gives a precipitate. बताओ एसिड फेलिंग में कौन सा पीपीटी बनता है? Cu2O reddish brown colour का। चेन्नई आंसर है, रेडिश ब्राउन कलर का बनता है।
क्लियर, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। A compound that gives a positive iodoform test. One pentanol कैसा दिखता है? वन पेंटेनॉल ऐसा दिखता है। टू पेंटेनॉन कैसा दिखता है? ऐसा दिखता है, टू पेंटेनॉन। और मिथाइल कीटोन आ गया, यही देगा टेस्ट। थ्री पेंटेनॉन देख लेते हैं एक बार दे रहा है कि नहीं। ये हो गया, ये नहीं देता, मिथाइल कीटोन नहीं है। और पेंटेनल तो एल्डिहाइड है, उसमें ही मिथाइल वाला ग्रुप नहीं है। एक दो तीन चार पांच, Chennai is the right answer. Clear है एकदम? बाकी भी चेक करते जाओ ना। अगला, the reagent with which both acetaldehyde and acetone react easily, बताओ। टॉलेंस, सिफ्स, फेलिंग, ये तीनों एल्डिहाइड के लिए होते हैं, कीटोन के लिए नहीं होते। ग्रिग्नार्ड दोनों के साथ कर लेता है, वर्सेटाइल है ग्रिग्नार्ड, है ना। बहुत बढ़िया। चलो अब एक बहुत बेहतरीन जेईई एडवांस 2015 का सवाल है आपके सामने। क्या हमने ये किया है? और अगर किया है तो अच्छी बात है, नहीं किया है तो दो मिनट का समय लीजिए और आप इसमें एल्डोल कंडेंसेशन, बेटा जेईई एडवांस वालों को एल्डोल से अलग ही प्यार है। देखो कितने सारे सवाल एल्डोल के आए जेईई एडवांस में, करो जरा। मेरे ख्याल से पता ये सवाल ऐसा था ना, मजा आ गया था इस सवाल को देख के। एबीसीडी में से आंसर लगाना है, तुम्हें पता है एल्डोल कंडेंसेशन है, तुम्हें प्रोडक्ट का नाम पता है और यही पता है रिंग की स्टेबिलिटी। <laughs> सवाल तो देख रहे हो तुम, बेसिक नॉलेज आ गई अगर तुम्हें ऑर्गेनिक की, तो तुम बिना पेन चलाए इस सवाल को सॉल्व कर सकते हो, जिसको जेईई एडवांस का सवाल बोला गया है। बिना पेन चलाए आप भी कर सकते हो, मैं तो मैं भी बिना पेन चलाए करूँगा। दो मिनट का समय वैसे तो आपके पास, बाकी आप बिना पेन चलाए भी कर सकते हो, आपकी इच्छा है।
आ गया आंसर? अरे वाह यार, ये तो सबका आया होगा भैया, सबका आंसर आया होगा। वेरी गुड। देखो अब देखो ये दोनों ही कीटोन है, कौन सा सी डबल बॉन्ड ओ बने और कौन सा एच जेड बने उस पर हमें विचार करना है। कैसे विचार करेंगे आइए जरा मुझे एक बात बताओ, अगर तुमने ऐसा सोचा कि सर हम इसको सी डबल बॉन्ड ओ बनाएँगे तो बाकी कोई एच जेड बनेगा, तो इसके रेस्पेक्ट में एच जेड बनेगा, और वैसे भी ये पूरा ओवरऑल इफेक्ट तो एल्डोल कंडेंसेशन है ना। अगर तुम यहाँ के दो एच लेते हो, ठीक, और ये ओ लेकर पानी निकालते हो, तो इसका और इसका डबल बॉन्ड बनेगा, ऐसा दिखेगा, एक पॉसिबिलिटी। तो एक दो तीन चार पांच छह की रिंग बनेगी, यही आना चाहिए मेरे ख्याल से, छह की रिंग वाला, छह की रिंग स्टेबल होती है। अगर कोई ऐसा बोलता है कि हम इसको सी डबल बॉन्ड हो तो बना लेंगे, लेकिन हम एच यहाँ वाले लेंगे, क्यों? इसके रेस्पेक्ट में अल्फा तो ये भी है। अगर तुम यहाँ से पानी निकालो तो एक दो तीन चार की रिंग बनेगी, चार वाली तो अनस्टेबल होती है, मतलब लेस स्टेबल होती है, तो चार वाली तो हटा दो, छह, या तो ए आंसर है या बी आंसर है, ठीक है। वैसे आंसर तो आपको पता चल ही गया था, आंसर तो आपने ऐसे लगाया होगा ना भाई, इसके रेस्पेक्ट में आंसर तो आपने लगा लिया होगा, ये अल्फा ये बीटा, तो अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड बनता है, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, और अगर यहाँ चलोगे तो ये अल्फा ये बीटा, तो अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड आना चाहिए था, इसमें नहीं आ रहा तो बी भी गलत है, आंसर तो लगा लिया आपने, ठीक है। लेकिन कैसे आया होगा वो, यहाँ से दो एच लिए होंगे और यहाँ से पानी निकाला है। क्लियर एकदम आ गया था आंसर, क्या बात, बहुत बढ़िया। Tautomerism is exhibited by, multiple answer correct, more than one correct. कर लिया था ये आपने सवाल, कभी तो किया ही होगा जिंदगी में। टॉटोमेरिज्म is exhibited by, कौन देगा? देखो ये वाला इनॉल है, क्या है ये इनॉल, खुद ही बना रखा है इन्होंने। इस वाले के लिए यहाँ से और इस वाले के लिए यहाँ और यहाँ दोनों जगह से हो जाएगा, तो ए आ गया, सी आ गया। इस वाले के लिए यहाँ से और इस वाले के लिए यहाँ से डी आ गया। बी वाले में कुछ ऐसा दिख नहीं रहा, सॉरी बी वाले में ऐसा दिख नहीं रहा तो बी वाला नहीं आएगा। क्यों? देखो सी डबल बॉन्ड ओ के रेस्पेक्ट में चलोगे तो ये अल्फा, ये अल्फा sp2 नहीं है। आगे बढ़े इसके रेस्पेक्ट में तो ये भी sp2 है, sp3 नहीं है, है ना। तो ए सी डी आंसर आएगा, बी नहीं आएगा। पैराबेंजोक्विनोन इसका नाम है, बड़ा फेमस सवाल है। टॉटोमेरिज्म एग्जिबिट नहीं करेगा क्योंकि अल्फा पे एच नहीं, अ, अल्फा पे कार्बन sp2 है ना, sp3 नहीं है, ठीक है। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगला सवाल, नया कार्बन कार्बन बॉन्ड कहाँ बनता है? कैनिजारो, क्लेमेंसन, राइमाडीमन, फ्रीडल क्राफ्ट। नया कार्बन कार्बन बॉन्ड कहाँ बनता है? कैनिजारो, फ्रीडल क्राफ्ट, राइमाडीमन या क्लेमेंसन। मल्टीपल आंसर करेक्ट है ये भी, मोर देन वन।
बताएँ जरा क्या लग रहा है आंसर। आरटीआर रिएक्शन में सैलिसिल एल्डिहाइड बनता है, मतलब नया कार्बन बनता है। फ्रीडल क्राफ्ट में भी अल्काइलेशन असाइलेशन होता है, नया बनता है। कैनिजारो में तो नहीं होता, एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन दूसरे का रिडक्शन, नया कार्बन कार्बन बॉन्ड नहीं बनता। क्लेमेंसन में भी उसी सी डबल बॉन्ड ओ का रिडक्शन होता है, है ना। BD is the right answer. अगला, which of the following will undergo aldol condensation, है ना, ये भी मोर देन वन करेक्ट है। मल्टीपल शुरू हो गए शायद अब आपके, है ना, मोर देन वन करेक्ट। चलिए बताइए जरा, एसिड एल्डिहाइड क्या होता है? C S three C H O. Propane aldehyde क्या होता है? Propanal. Tri deuterio acid aldehyde C D three C H O. और बेंजल्डिहाइड होता है P H C H O. Aldol कौन देगा? जिनके पास अल्फा एच या अल्फा डी अल्फा टी वगैरह हो, है ना। ए बी डी आंसर आएगा, सी गलत है। बेंजल्डिहाइड तो कैनिजारो देता है, एल्डोल तो देता नहीं है। क्लियर एकदम? क्यों भाई, क्लियर? वेरी नाइस। आगे बढ़े, अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। Among the following compound which will react with acetone to give this, बताओ एसीटोन के साथ किसकी रिएक्शन कराएँ कि ये बन जाए? बोलो, ये भी मल्टीपल आंसर है, more than one correct. Star लगा देता हूँ, बार बार क्या लिख रहा हूँ, डब, अ, यहाँ पे स्टार लगा लो तो मल्टीपल हो जाएगा स्टार वाले, है ना। ऐसा कौन बनाएगा? सी डबल बॉन्ड ओ की रिएक्शन NH2Z के साथ हो जाए। अब Z कुछ भी कर लो आप, पानी तो निकालना ही है, ठीक। तो ए आ जाएगा NH2Z और डी आ जाएगा, ए और डी आ जाएगा। बी वाला तो 3 डिग्री अमीन है और सी वाला 2 डिग्री अमीन है, तो वो तो रिएक्ट करेंगे नहीं इस मैनर में, है ना। क्लियर? क्यों जनता पलट रही है क्या? एबीडी बोल रहे थे पार्थ बेटा तुम अभी, है ना। <laughs> अगला सवाल, which of the following is an example of aldol condensation, बताएँ जरा कौन सा एग्जांपल है एल्डोल कंडेंसेशन का। अब ये मत कहना सर हीट नहीं दिया है, एल्डोल कंडेंसेशन का एग्जांपल पूछा है तो इन चारों में से चूज करना है, एल्डोल रिएक्शन ही बोलेंगे उसको अपन। वैसे इन चारों में चूज करो कौन सा लग रहा है, मल्टीपल आंसर है ये भी। एमसीक्यूज चालू हो गए आपके अब मल्टीपल वाले। बताओ जरा, एसिड एल्डिहाइड एसीटोन, क्या ये एल्डोल वाली रिएक्शन है? बिल्कुल सही है। ये कैनिजारो, ये कैनिजारो है, ये इंट्रा, ये आपकी सेल्फ कैनिजारो है, ये क्रॉस कैनिजारो है, ये आपकी सेल्फ एल्डोल है दोनों। ए और बी आएगा आंसर। अगला, which of the following compound will react with ethanolic KCN, बताओ जरा कौन रिएक्ट कर सकता है इथेनॉलिक केसीएन के साथ? बोलो बोलो बोलो, आ जाएगा आंसर। केसीएन के साथ वही रिएक्ट कर पाएगा जिसका हेलोजन निकल जाएगा।
है ना। और कार्बोनाइल में तुम एक बार चेक करो इसको, है ना, एक मिनट का समय दे रहा हूँ। इसमें एक अच्छी बात भी है, इथेनॉलिक केसीएन थोड़ा सा सोच के करना, क्योंकि ये रिएक्शन आपकी पता है दो जगह आती है, ये आती है आपकी, अ, अल्काइल हैलाइड में भी आती है और ये साइनोहाइड्रिन में भी आती है, तो मजा आ जाएगा एकदम। एक मिनट का समय ले लो, जब तक हम पानी पी लें, पानी। आ गया। इथाइल क्लोराइड, एसिटाइल क्लोराइड और बेंजाल्डिहाइड। इसका सीएल निकलेगा नहीं, बेंजाल्डिहाइड में तो सी डबल बॉन्ड ओ है, केसीएन याद करो, हम्म, साइनोहाइड्रिन वाला। एसिटाइल क्लोराइड में भी सीएल हटकर सीएन आ जाएगा, और इथाइल क्लोराइड में तो आप जानती हो सीएल हटाकर सीएन लगाते थे, एसएन टू। ठीक है, क्लियर एकदम। Which of the following compound will give a yellow PPT with iodine? करोगे ट्राई? बताओ, येलो पीपीटी विद आयोडीन करोगे ट्राई? ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो, वन मिनट। कौन सा टेस्ट है ये बेटा? टेस्ट का नाम बता सकते हो क्या? कौन सा टेस्ट है ये? आयोडोफॉर्म, बिल्कुल सही बात है, हैलोफॉर्म टेस्ट। बना लो एक बार, एसीटोफिनॉन बना लो, एसीटामाइड। देखो सी और डी तो हटा दो यार, एक एस्टर दे रखा है, एक एसीटामाइड दे रखा है, वो तो वैसे ही नहीं आएगा। ए और बी चेक कर लो, या तो एक आंसर हो, तो वैसे तो मल्टीपल करेक्ट है, लेकिन मल्टीपल में सिंगल भी आ जाता है कभी कभी, कभी कभी, कभी कभी। टू हाइड्रोक्सीप्रोपेन, एसीटोफिनॉन, टू हाइड्रोक्सीप्रोपेन, क्या लग रहा है आंसर? Fifty, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, top. Two hydroxypropane ऐसा दिखेगा। एसीटोफेनॉन ऐसा दिखेगा, सही है। क्या ये दोनों देंगे? यस सर, ए भी देगा बी भी देगा, सी नहीं, डी नहीं, एस्टर और अमाइड थोड़ी देंगे। टू डिग्री अल्कोहल इस टाइप का जिसमें मिथाइल ग्रुप लगा हुआ ये तो देगा, और एसिटोफिनोन में देखो मिथाइल कीटोन लगा हुआ है, है ना। सितारा लगा लें यहाँ पे। Very nice, very good, very very good, very very nice. चलो अगला सवाल, base catalyse aldol condensation occurs with, मतलब आपको ये बताना है एल्डोल कौन कौन देता है, फटाफट से वन मिनट, और फिर इसके बाद हम करेंगे जेई एडवांस का पैराग्राफ, तैयार रहना उसके लिए। चलो एक लास्ट क्वेश्चन मल्टीपल वाला और कर लो, बताएँ क्या लग रहा है मल्टीपल आंसर, क्या लग रहा है बेटे? वन और मोर देन वन करेक्ट। एल्डोल देखो बेंजल्डिहाइड तो देगा नहीं, डी नहीं, ए और सी चेक कर लो, ए और सी चेक कर लीजिए। तेरा होने लगा हूँ, होने लगा हूँ, जब से मिला। क्या लग रहा है आंसर? आ गया प्रोपेनल, एक सॉरी चार कार्बन हो गए, एक दो तीन, प्रोपियोन एल्डिहाइड, मतलब ये हो गया प्रोपेनल, और टू मिथाइल प्रोपियोन एल्डिहाइड ऐसा दिखेगा, एक दो तीन। तो अल्फा एच दोनों के पास है, ए एंड सी बोथ, और बाकी इसके पास नहीं है, बी एंड डी गलत। ठीक है, क्लियर है बेटा? क्या आप तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं? जेई एडवांस का एक बहुत बेहतरीन पैराग्राफ था। पहले आप इस पैराग्राफ को रीड करेंगे और फिर उसके बाद मैं आपको एक एक करके सवाल बताऊँगा, मतलब दिखाऊँगा, तो आप बताते जाना। ठीक है, मजा आ जाएगा भाई साहब आपको, धुआंधार एकदम। अरे अरे बस बस, अरे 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 बस बस बस। चलो पहले आप ये पैराग्राफ तसल्ली से पढ़ें।
पहले आप ये पैराग्राफ तसल्ली से पढ़ें। Two aliphatic aldehyde P and Q react in the presence of aqueous K2CO3 to give compound R, which upon treatment with HCN provide compound S on acidification. ये सब पढ़ो, ठीक है। और ये सब, ये देखो ये, ठीक है, on acidification and heating S gives the product shown below, ये ठीक है। इसके बाद सवाल ऐसा है, देखो, the compound P and Q respectively, P और क्यू निकालना है, आर बताना है, एस बताना है, बस इतना ही करना है, ठीक है। मतलब पी क्यू आर एस बताना है। चलो ट्राई करो। पहले आप सवाल जरा करें, पहले आप सवाल पढ़ें पहले। Two aliphatic aldehyde P and Q react in presence of aqueous K two C O three to give compound R, ऐसा कुछ कह रहे हैं ना। करो थोड़ा सा एनालिसिस आप करो इसका। मैं आपको ये सवाल पढ़ने के लिए 1.5 मिनट दे रहा हूं, डेढ़ मिनट में आप ये सवाल पूरा पढ़ें। डेढ़ मिनट 1.5 मिनट्स में आप पूरा पहले सवाल पढ़ें अच्छे से, ठीक है। पढ़ें जरा सवाल को शांति से, थोड़ा तसल्ली से, ठंडे दिमाग से। एक एक चीज पढ़ें, उसमें क्या क्या लिखा हुआ है, कौन सा कंपाउंड से क्या हो रहा है। उल्टा भी सोच सकते हो, उल्टा।
कुछ आइडिया लग रहा है? कुछ भी कुछ आइडिया लग रहा है? कुछ भी लग रहा है? कुछ आइडिया लग रहा है? बताओ जरा, उल्टा सोचिए, कुछ आइडिया आपको लग रहा है? अगर मेरे पास ऐसा लिखा है two aliphatic aldehyde P and Q react in the presence of aqueous K two C O three, ठीक है, मेरे पास क्या है, एक पी है एक क्यू है, और ये एक्वस के टू सी ओ थ्री, इसका मतलब क्या हो गया, ये एल्डोल कंडेंसेशन ही तो होगी तुम्हारी। क्यों हो गई? क्योंकि ये रिएजेंट आप कार्बोनेट भी तो एल्डोल में लेते हो और कार्बोनाइल कंपाउंड कह रहे हैं। टू गिव कंपाउंड आर, ठीक है, which on treatment with H C N provide compound S. R की रिएक्शन किससे हुई? एच सी एन से हुई, इसने एस बनाया। अब एस का क्या कह रहे हैं, ऑन एसिडिफिकेशन एंड हीटिंग, ठीक है, एसिड एस का ऑन एसिडिफिकेशन एंड हीटिंग, ठीक है, क्या बन रहा है, गिव्स द फॉलोइंग कंपाउंड, ये बन रहा है, ऐसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है, देखो चेक करो, देखो। अब इसका मतलब क्या है, यहाँ से आपको जरा सा भी आइडिया नहीं लग रही है हमारा पी क्या होगा क्यू क्या होगा, तो अब हम चलेंगे ऑप्शन पे। ये तो आपने बना लिया होगा ऐसा सीक्वेंस कि ये हो गया। चलो भाई आइए जरा, the compound P and Q respectively, तो ऑप्शन से चलोगे खतरनाक सा आंसर आ जाएगा आपका, है ना, ऑप्शन चलोगे एकदम आंसर आ जाएगा। कैसे करोगे बताओ? अगर तुम पी और क्यू ए लेते हो, बी लेते हो, सी लेते हो, डी लेते हो, आप एक तरीके से ऐसे चल सकते हो, या एक काम ये कर सकते हो कि उल्टा भी चल सकते हैं यहाँ से। कैसे? ये जो इन्होंने H plus के बाद हीटिंग कराई है ना, इसका मतलब यहाँ एस्टेरिफिकेशन जो हो रहा था उसका उल्टा कर दो, मतलब इस बॉन्ड को तोड़ दो, इसको H दे दो, इसको OH दे दो। मैं उल्टा चल रहा हूँ, उल्टा। अगर H plus के साथ हीटिंग है तो भैया एस्टेरिफिकेशन हो रहा होगा, रिंग तभी तो बन रही होगी, ठीक है। इसका मतलब S क्या होगा, S होगा ऐसा, ऐसा होगा अगर तुम उल्टा चलोगे। अब HCN कराया तुमने, क्या कराया, HCN कराया। अभी ये S नहीं है, अभी S नहीं है, क्यों? H plus के बाद हीटिंग कराने के बाद ये बन रहा है ना, मतलब H plus और हीटिंग के पहले की बात है। मींस यहाँ तुम्हारा इतना तो कंफर्म है कि S क्या होगा, साइनाइड, और साइनाइड का हाइड्रोलिसिस होकर एसिड बन रहा होगा। थोड़ा सा सोचना दिमाग में, साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से एसिड बन रहा होगा, तो पीछे आ जाओ, मतलब ये तुम्हारा S नहीं है। S actually पता क्या होगा, S, S तुम्हारा होगा यहाँ पर CN। क्यों? साइनाइड का पहले हाइड्रोलिसिस हुआ होगा फिर हीटिंग हुई होगी तो ये बना होगा, तो साइनाइड वाला बीच में कहीं होगा, ठीक है, सॉरी ये एसिड वाला बीच में कहीं होगा, S वाला साइनाइड होगा, S ये होगा, देखना।
ये है तुम्हारा एस। फिर तुमने H plus के साथ हीटिंग मतलब पहले हाइड्रोलिसिस हुआ होगा, फिर उसके बाद तुमने हीटिंग कराई होगी तो एस्टर बना होगा, ठीक है। ये हो गया आपका एस। अब HCN के साथ एस क्या करता है, उल्टा चलो, साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन करता है। इसका मतलब तुम्हारा आर क्या हो गया, काम हो गया भैया। अब तो देखो आर क्या हो गया, HCN के पहले की बात, मतलब उल्टा चलोगे, इसका मतलब तुमने HCN जो जोड़ा वो किसमें जोड़ा होगा, कार्बोनाइल में जोड़ा होगा। देखो इसमें तुम HCN कराओगे यही बनेगा, ठीक। तो ये हो गया तुम्हारा आर। अब ये जब तुम्हारा आर है तो तुम्हें पी और क्यू ढूंढना है, कैसे ढूंढोगे इसके रेस्पेक्ट में। अब एल्डोल का उल्टा चल लो ना, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा और ये बीटा है, तो ये बॉन्ड तोड़ दो, अल्फा को एच और बीटा को OH, रेट्रो एल्डोल करा दो, उल्टा चलना है ना, उल्टा, तो उल्टा चलना है तो इसका वापस आ जाओ, इस बॉन्ड को तोड़ दो अल्फा बीटा को इसके रेस्पेक्ट में, ठीक। तो ऐसा दिखेगा आपका। तो P और Q में से कोई ना कोई एक होगा आपका क्या, इस कार्बन पे दो मिथाइल, मतलब M E two C H C H O plus Q वाला क्या हो जाएगा, एच सी एच ओ, ऐसा। तो P और Q आपस में रिएक्शन करके K two C O three दे देंगे, ठीक है ना। तो M E two C H C H O plus H C H O, ये आएँगे आपका, कोई एक P होगा कोई एक Q होगा, उल्टा चलना था भाई। H plus के साथ हीटिंग का मतलब क्या है, ये एक तरीके से एसिडिफिकेशन के साथ मतलब हाइड्रोलिसिस ही करा रहे थे आप, है ना। तो ये जो है ना ये S नहीं है, ये बीच में कहीं बनेगा। S ये है, R ये है, P और Q इन दोनों में से कोई ना कोई होगा। क्लियर। अब अपन चलते हैं ऑप्शन चेक करने। आइए जरा, M E two C H C H O और एच सी एच ओ बनेगा, बी आंसर आ जाएगा आपका, चमकता हुआ बदलापुर आंसर आएगा। क्लियर है, क्लियर है, बदलापुर आ जाएगा। आ जाओ जरा, आर क्या है, आर, आर कौन सा था, ये, ये तुम्हारा आर था, सी एच ओ, फिर एक carbon C H two H, C H O के अल्फा पर सी एच टू एच लगा होगा, सी एच ओ के अल्फा पर सी एच टू एच लगा होगा और दो मिथाइल लगे। आगरा आ जाएगा, चेक कर लो, चेक कर लो, सी एच ओ के अल्फा पर दो मिथाइल और एक सी एच टू एच अल्फा पर, इस पर दो मिथाइल, सही है एकदम, ठीक है। अगला देखो, आर हो गया। एस क्या था तुम्हारा, एस उल्टा चलना था, एस क्या था ये देखो, साइनाइड OH और अल्फा पर फिर से वही दो मिथाइल और एक सी एच टू एच इसके रिस्पेक्ट में है ना। देखो साइनाइड और OH आएगा, डी आ जाएगा इसका, देखो साइनाइड OH और इसके अल्फा पर दो मिथाइल एक C S two H, D आ जाएगा। देखो चेक कर लो, बहुत आसान है, देखने में लग रहा था वो टफ। देखो ना, साइनाइड लगा हुआ है, OH लगा है और अल्फा पर दो मिथाइल और एक सी एस टू एच, तो ये हो गया आपका एस वाला। क्लियर है एकदम सबको? क्या सभी लोगों को एकदम क्लियर है ये? ठीक है, आगे चलें। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच। आप लोग यहाँ पर आए और आपने हमारे साथ प्रैक्टिस करी एल्डिहाइड कीटोन के पीवाईक्यू। ठीक है, एक कॉम्प्रिहेंशन और होता है इसमें, उसको भी आप एक बार कर लेना। कार्बोनाइल का एक और कॉम्प्रिहेंशन था, उसको आप कर लेना, वो आपके लिए छोड़ देते हैं। आर का सी देखो, चेक कर लेते हैं। आर का सी देखो, आर का सी, आर का सी, आर का सी, ठीक है, आर का हमने सी देखा। ओ बेटा, ओ बेटा जी, आर का तुम सी दिखवा रहे हो तो इस कार्बन पे सी एच टू, इसी पर ही दो मिथाइल हैं, जबकि उन्होंने एक कार्बन और बढ़ा दिया। ठीक है, तो ये कहानी थी बेटा आपकी। एक 2010 का एक और कॉम्प्रिहेंशन है, उसको भी आप लोग कर लेना है ना। क्लियर एकदम? बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, काफी सारे पीवाईक्यू आपने किए यहाँ पर हमारे साथ। ठीक, बाकी जो भी छोटे मोटे दो चार पांच बचे होंगे तो वो आपके लिए छोड़ देते हैं कि कर लेना। ठीक है, खुद से हो जाएँगे, करोगे ट्राई करोगे अच्छा लगेगा। क्लियर है एकदम? तो अपन अब मुलाकात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, कार्बोक्सिलिक एसिड का पीवाईक्यू करेंगे अपन। ठीक है, कार्बोक्सिलिक एसिड के पीवाईक्यू करेंगे। क्लियर है? चलो भाई बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अब हम मुलाकात करेंगे कब? नेक्स्ट लेक्चर में, जब भी आपका होगा। तैयार करके आना, क्या? कार्बोक्सिलिक एसिड पढ़ के आना। ठीक है, मिलते हैं बेटा नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।